मेजर पवन कुमार, जाट रजिमेंट, 34 वी बटालियन दी राश्ट्री राइफल्स सितंबर 2017 में अंधेरा, घनी जाडियों, चट्टानों और असमतल भूभा की आड़ लेकर पाकिस्तान अधिकृत कश्मी से वापस गुस्पैट करते समय घाटी के खुंखार और लंबे समय से जीवित आतंगवादी ने हमारे सैनिकों पर जबर्दस गोली बारी की कट्टर आतंगवादी को केवल सधी हुई अप्रतेक्ष गोली बारी से ही लड़ाई में उल्जाया जा सकता था मेजर पवन कुमार स्थिती की गंभीरता और अपनी जवानों के प्रतीक खत्रे को भाप कर भारी गोली बारी की परवाण न करते हुए तथा अदभुच शौर्य का प्रदशन कर असमतल भुभा का उप्योग करके रेंगते हुए आतंगवादी के पास पहुँचे उन्होंने आतंगवादी पर एक ग्रेनिट डागा जिससे उसे अपने छुपने के स्थान से बाहराना पड़ा और एक भीशन लड़ाई में नस्दीक से गोली मार कर उसे मार गिराया मेजर पवन कुमार ने एक कटर आतंगवादी को मार गिराने में ध्रड़ता करतव्य के प्रती समर्पन अदम में बहादुरी और शौर्य का प्रदशन किया मेजर पवन कुमार